जदयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने अपनी 19-20 फरवरी को होने वाली बैठक में समता पार्टी के पुराने सदस्य और जदयू बचाने की इच्छा रखने वाले नेताओं को बुलाया है। वहीं पूर्णिया में होने वाली रैली को लेकर कहा कि मेरे शामिल होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो इस रैली में नहीं जा रहे हैं। कुशवाहा ने अधिकारियों के बीच गाली गलौज मामले पर मुख्यमंत्री के हस्तक्षेप करने की मांग की है और कहा कि यह सही नहीं है, गाली देने की छूट किसी को भी नहीं मिल सकती। इधर कुशवाहा के बयान पर सीएम नीतीश कुमार ने भी जवाब दे दिया है। पूर्णिया में उनसे जब कुशवाहा को लेकर सवाल किया गया तो नीतीश कुमार ने कहा कि उनका शायद अलाइनमेंट कहीं और हो गया है। जदयू से बागी नेता उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि पूर्णिया में रैली हो रही है तो होने दीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। वैसे भी जदयू की रैली नहीं हो रही है, महागठबंधन की रैली हो रही है। यह कार्यक्रम अलग है और हमारा जो अभियान है वो बिल्कुल अलग है। पार्टी की मजबूती के लिए पूर्णिया रैली में पार्टी शामिल हो रही है। मेरे शामिल होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। कुशवाहा ने कहा कि सभी पार्टियां अपनी तैयारी में लग चुकी है। लोकसभा चुनाव बेहद नजदीक आ रहा है तो सभी लोग रैली और सभाएं कर रहे हैं। सभी पार्टी अपने में लगी हुई है। उसी क्रम में अमित शाह का भी कार्यक्रम है। चुनाव का समय है और चुनाव का समय ना भी हो तो पार्टियों का अपना अपना कार्यक्रम होता है। बीजेपी का कार्यक्रम है, उसमें अमित शाह जी आने वाले हैं। महागठबंधन की रैली में महागठबंधन के नेता शामिल होंगे। अपने बैठक के कार्यक्रम पर कुशवाहा ने कहा कि हमने 19-20 फरवरी के लिए सभी को न्योता भेज दिया है। जो पार्टी की स्थिति है उसको लेकर सब कुछ सबके सामने है और साथ ही जो पुराने समता पार्टी के समय से जुड़े हुए लोग हैं वैसे तमाम लोगों को हमने बुलाया है, सभी बैठकर चिंतन करेंगे। Bihar में हाल में सामने आए बड़े पुलिस अधिकारियों के बीच गाली गलौज को लेकर कुशवाहा ने कहा कि यह सब किसी भी हालत में ठीक नहीं है। अगर कोई भी बड़े पद पर होता है तो वह अपने से छोटे पद के अधिकारियों को गाली नहीं दे सकता। यह बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि अधिकारी होने का अर्थ यह नहीं है कि अपने से नीचे के अधिकारी को गाली दें, इसलिए उसका सर्विस कोड है। मुख्यमंत्री जी को इस पर संज्ञान लेना चाहिए कि ऐसे कैसे हो सकता है कि अधिकारी अपने से नीचे के अधिकारी को गाली दे रहे हो और गाली देने की छूट किसी को भी मिल गई हो।
अरे दो तरह के फालतू बात, वो सब कोई चीज जो बोलता है और अब ये लोग करेगा, अभी हम नहीं कुछ बोलना हमारे लिए उचित है। हम सबको कह देते हैं कोई कुछ बोलता है तो पूरी जांच करा लीजिए, देख लीजिए क्या मामला है। लेकिन आप जानते हैं, एक बात आप अच्छी तरह जान लीजिए, कोई भी नौकरी करता है ऑफिसर है, ये उसका काम ट्वीट करना नहीं है, ये सबसे गंदी चीज है। उसको अगर कोई समस्या है तो अपने डिपार्टमेंट को या सीनियर जगहों पर आकर के अपनी समस्या बतानी चाहिए, यही ना है, निजी तौर पर बतानी चाहिए। उसको किसी भी चीज को सार्वजनिक रूप से नहीं घोषित करना चाहिए। ये है कानून, आप जरा अच्छी तरह जान लीजिए। आपके ऊपर कोई समस्या है तो सही जगह पर जा करके अपना प्रॉब्लम बता दीजिए, तुरंत उस पर देखा जाता है। लेकिन अभी तो विचित्र बात है, कोई ट्वीट कर देगा, कोई कुछ लिख देगा, कुछ कर देगा, तो ये सब ना ज्यादा चर्चा होती है, कोई मतलब है? तो खैर इसके बावजूद हमने कहा है कि कोई भी बात है, हमने कह दिया है अधिकारियों को कि सब चीज को देख लीजिए और देखने के बाद क्या है तब हमको बताइएगा।
ठीक है, हो गया, अब हो गया,
हो गया।
अपने स्टडी को दीक्षांश के साथ बनाइए स्मार्ट और बेहद आसान। दीक्षांश एडुटेक 18 फरवरी 2023 से ला रहा है Dikshansh learning app. Dikshansh learning app के माध्यम से नर्सरी से ट्वेल्थ तक मिलेंगे topic wise interactive video, board work, study material, doubt class, online test और आप ट्रैक कर सकते हैं अपने प्रोग्रेस रिपोर्ट। साथ ही आपको मिलेंगे फ्री डेमो क्लासेज। रजिस्टर करने के लिए विजिट कीजिए www.dikshansh.com। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब और Facebook पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।